हेलो गाइज गाइज जूबिन सर का नीव सोंग आया है दर बादर तो गिटार पर देखते हैं किस परकार से प्ले होता है मैं इस पर आपको गिटार के कोड और किस परकार से स्टरमिंग है और कौन सी राइन कैसे गाईज आएगी तो गाइज देरी नगरते पर चलते हैं लेशन की ओर जैसे कि आपने वीडियो का थमनेल देखी लिया होगा जूबिन सर का एक नीव सोंगा है दर बादर तो गाइज देखते हैं गिटार पर किस परकार प्ले होता है गाइज सिंपल बात है यह बहुत आसान सोंग है और कुछ इसमें ट्रिक्स वगएर अलग रखे है तो आएज देखते हैं किस परकार से बज़ेगा गाइज इसमें जो कॉड कॉम्बिनेशन गया है वो ए माइनर पहला दूसरा जी मेजर तीसरा एप मेजर और चोथा है जो ई मेजर भी ले सकते है और C भी ले सकते हैं गाइज आफ और इसमें एक कोड और गया है गाईज कोमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मेरे लेसन पसंद आ रहे हैं तो मैं ऐसे ही लेसन आपके लिए बनाते रहूंगा तो गाई देखें और इसमें जो इस्ट्रमिंग पैटर्न गया है गाई डाउन अप डाउन चक डाउन अप डाउन चक तो समझें गाईज डाउन अप डाउन चक डाउन अप डाउन चक डाउन अप डाउन चक तो इस परकार का ए माइनर कोड पकड़के इसमें करियेगा 4 3 2 1 4 3 2 1 2 3 4 3 2 1 2 3 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 4 3 2 1 2 3 4 1 2 3 4 3 2 1 2 3 इस परकार से plugging रहेगा गाइस तो सुरू में क्या है plugging है गाइस ए माइनर कोड पर आवाज मैस्ट कीजिएगा गाइस ए माइनर कोड ऐसे पकड़ा जाता है यह माइनर है आप जी यह भी पकड़ सकते हैं गाइस यह भी ले सकते हैं जिसमें आपको कमफर्ट हो वो ले सकते हैं गाइस यह माइनर जी एफ ए सी भी ले सकते हैं गाइस और डी म लाइनर जाएगा मैं बताओंगा कहां किस परकार से जाएगा भी तो देखते हैं तो गाइज पहले लाइने आपको थोड़ा सा गा के दिखा रहा हूं लाइने और फिर मैं आपको समझाओंगा तेरी तरफ कब के चले फिर भी वहीं के वहीं क्या क्या किया तेरे लिए तुझको ख़बर ही नहीं तेरी तरफ ए माइनर कब के चले जी मेजर तो गाइज देखिए तेरी तरफ कब के चले फिर भी वहीं के वहीं तो गाइज क्या कर रहे हैं इसमें लाइन समझे इस पर ए माइनर तेरी तरफ ए माइनर कब के चले जी मेजर फिर भी वहीं के वहीं तो इसमें एफ, सी और ए माइनर ले सकते हैं आप एक बार और समझाया देता हूं गाइज तेरी तरफ ए माइनर कब के चले जी मेजर फिर भी वहीं के वहीं तो सी ए माइनर या ए मेजर भी ले सकते हैं गाइज मैं बिल्कुल एक्जेक्ट तो नहीं बता रहा हूं लेकिन यह दोनों चल जाएंगे आप कोई सभी ले सकते हैं दूसरी लाइन सेम है गाइज क्या क्या किया तेरे लिए तुझको ख़बर ही नहीं तो गाइज दूसरी भी सेम है लाइन क्या क्या किया तेरे लिए जी मैजर तुझको ख़बर ही नहीं तो गाइज इसमें क्या कर रहे हैं क्या क्या किया तेरे लिए जी मैजर तुझको ख़बर ही नहीं C A minor भी ले सकते हैं E A minor भी ले सकते हैं जैसा आपको comfort हो हमें voice गेरने से मतलब है गाइज तो गाइज मैंने बतायते हैं इसमें D minor लगेगा अब लगेगा हम मरते रहे तेरी खातिर तो इसमें D minor जाएगा गाइज हम मरते रहे जी मैजर तेरी खातिर फिर D minor तूने देखाना आखवर दिल दर मदर तो गाइज यहां से देखें तूने देखाना जी मैजर आखवर दिल दर मदर यह आखवर जो आएगा यह C पे आएगा और फिर धर पदर जो आएगा वो ए माइनर पे आएगा गाईज एक बार और समझे गाईज हम मरते रहे प्लगिंग में लेना है इसको हम मरते रहे तेरी खातिव प्लगिंग ही चलती रहेगी मैं पीछे को थोड़ा सा करता हूँ अब देखे गाईज इसमें लेना है डी मैनर हम मरते रहें तेरी खातिव जी मेजर तूने देखाना आख वर दिल बड़ा तो गाईज यहां से स्ट्रमिंग स्टार्ट होता है डाउन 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 डाउ दिल दल बदल, दिल दल बदल, तेरे प्यार में दिल दल बदल, तो डाउन, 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 डाउन दिल्दर बदर तो आप दूसरे हाले श्ट्रमिंग देखते हैं गाईज दिल दर बदर दिल दर बदर तेरे प्यार में दिल दर बदर डाउन अप डाउन चक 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 तो गाइस यह वाला रिदम भी चल सकता है आप जो भी कमफर्ट लगे आपको वह आप यूज़ कर सकते हैं मैं एक बार और गाह के दिखा रहा हूं सायद आपको दिखाई दे रहा हो गाइस एक पर ओवर देखिए दिल्दर बदर दिल्दर बदर दिल्दर बदर तेरे प्यार में दिल्दर बदर तो यह तो चकप वाला था और गाईज डाउं डाउं द ऑंडाउं वाले मैंने दिखा दे नदो कि द है dildar बदर दिल्दर बदर दिल्दर बदर दिल्दर बदर दिल्दर बदर प्यार में कि आपको यह लेसन पसंद आया होगा गाइस और यदि सोंग को आपको पूरा ची तो मुझे आप कॉमेंट कीजेगा यदि आपके समय नाया तो गाइस मुझे दुबारा कॉमेंट कीजेगा मैं दुबारा बना के बताऊंगा और गाइस कॉमेंट जरूर कीजेगा किसी भी सोंग का यदि आपको टिटोरियल चाहिए वैसे मैं गाइस बता दू आपको मैं क्लासिकल टैप से गिटार वगरे सिकाता हूं और रिल्स वगरे भी डालता हूं गाइस आप देखते रहें तो थैंक्यू गाइस